नमस्कार दोस्तों, मैं PIYUSH SAXENA EspireForLearning YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। तो बताइए कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप अच्छे होंगे और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे होंगे और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आपने हमारे EspireForLearning YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज है 9 जून 2021 और 9 जून 2021 से जितनी भी CurrentAffairs रहेगी सारी मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। वन बाई वन हम एमसीक्यू लेंगे और जितने भी एमसीक्यू रहेंगे CurrentAffairs पर बेस मैं सारे आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो 9 जून 2021 से जितनी भी CurrentAffairs रहेगी सारी मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। telegram channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। हर एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट रहने वाली है, चाहे वो कोई सा भी एग्ज़ाम हो जिसमें CurrentAffairs एक इम्पॉर्टेंट रोल रखता है, तो उस उन सब एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट रहेगी। तो आपको याद रखते चलना है जितनी भी CurrentAffairs मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। 9 जून की CurrentAffairs की वीडियो है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें और कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। और जहां तक रिच हो इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप हर जगह इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन पर। तो पहला क्वेश्चन आप ये स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि who has been named as the host of the International Hockey Federation FIH Hockey's 5 World Cup. तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का हॉकी फाइव एस विश्व कप के मेजबान के रूप में किसे नामित किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने हॉकी फाइव एस विश्व कप जो होने जा रहा है उसके लिए किस देश को नामित किया है, ये आपको इसमें बताना है कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हॉकी फाइव एस वर्ल्ड कप जो 2024 में होने जा रहा है उसकी मेजबानी किस देश के द्वारा की जाएगी, तो वो आपको इसमें बताना है। इसका राइट आंसर रहेगा ओमान। ओमान के द्वारा इसको होस्ट करा जाएगा हॉकी फाइव एस वर्ल्ड कप को। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा इसे होस्ट कराया जाता है। तो ऐसे ही आपको ये याद रखते चलना है। तो जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहते हैं वो सब मैं आपके साथ ऐसे ही CurrentAffairs के रूप में डिस्कस करता चलूंगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा ओमान। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Who has become Assam's sixth international Sixth national park, तो असम का छठा राष्ट्रीय उद्यान कौन बन गया है, वो आपको इसमें बताना है कि असम का अभी हाल ही में छठा राष्ट्रीय उद्यान कौन बना है। तो उसका राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कि जो सिक्स्थ नेशनल पार्क बना है असम का रायमोना नेशनल पार्क। तो रायमोना नेशनल पार्क असम का सिक्स्थ नेशनल पार्क के रूप में अभी बनाया गया है। तो रायमोना नेशनल पार्क कहाँ पर है? असम का है। Dibru Saikhowa national park, Manas national park और नामेरी, ये भी असम के नेशनल पार्क हैं। और साथ ही रायमोना नेशनल पार्क असम का सिक्स्थ नेशनल पार्क बन गया है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। In the latest Times Higher Education Asia's University Ranking 2021, three Indian universities secured position in the top 100 list. What is the rank of IISc Bangalore in this list? तो नवीनतम Times Higher Education Asia University Ranking 2021 में तीन भारतीय विश्वविद्यालयों ने शीर्ष 100 सूची में स्थान हासिल किया है। इस सूची में आईआईएससी बेंगलोर का रैंक क्या है, वो आपको इसमें बताना है कि आईआईएससी बेंगलोर किस स्थान पर रहा है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा thirty seven, thirty seventh place पर रहा है। टॉप 100 यूनिवर्सिटीज़ में इंडिया की तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इसमें रही हैं। Higher education Asia's university ranking, तो एशिया में जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं उस रैंकिंग में सैंतीसवें स्थान पर रहा है आईआईएससी बेंगलोर। तो ऐसे ही आपको याद रखते चलना है। अब थर्टी सेवन्थ पे तो आईआईएससी बेंगलोर रहा है। अब जो थ्री यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें सेकंड और थर्ड प्लेस पर कौन-कौन रहा है, तो 55 ये रैंक आप देख रहे होंगे, इस पे रहा है आईआईटी रोपड़। तो आईआईटी रोपड़ ये 55 प्लेस पर रहा है और साथ ही सेवेंटी एट्थ प्लेस पर जो रहा है वो रहा है आईआईटी इंदौर। तो आईआईटी इंदौर सेवेंटी एट्थ प्लेस पर है और फिफ्टी फिफ्थ पे कौन रहा है, आईआईटी रोपड़। और जो सैंतीसवें स्थान पर रहा है वो रहा है आईआईएससी बेंगलोर। और जो फर्स्ट टू यूनिवर्सिटीज़ हैं वो कौन सी हैं, तो वो चाइना की यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो सिंघूर चाइना की यूनिवर्सिटी है और ये फर्स्ट प्लेस पर रही है। और पैकिंग, ये Peking University of China second place पर रही है। तो आपको फर्स्ट टू प्लेसेस भी याद रखते चलना है। और साथ ही इंडिया में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं टॉप 100 में ये तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं, इनकी रैंक भी आपको पता होना चाहिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
Who has approved a USD 500 million program to help boost India's MSME sector? Micro small medium enterprises sector के लिए किसने या इस सेक्टर को बूस्ट करने के लिए किसने 500 मिलियन यूएसडी डॉलर का ऋण यहाँ पर देगा? तो ये आपको बताना है कि किसके द्वारा ये दिया जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा वर्ल्ड बैंक। तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा अभी हाल ही में इसका आपको आंसर याद रखना है वर्ल्ड बैंक। तो भारत के एमएसएमई क्षेत्र को बढ़ावा देने में मदद के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर के कार्यक्रम को किसने मंजूरी दी है? तो वर्ल्ड बैंक। तो वर्ल्ड बैंक ने यूएसडी 500 मिलियन डॉलर यहाँ पर स्वीकृत करे हैं किसके लिए? To boost India's MSME sector, micro small medium enterprises के लिए। तो वर्ल्ड बैंक का नेम आपको याद रखना है। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है, यूएसए के वॉशिंगटन डीसी में वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है। और ये एडीबी ऑप्शन फर्स्ट आप देख रहे होंगे, एडीबी की फुल फॉर्म है एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, और इसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है। AIIB Asian infrastructure investment bank, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है। और साथ ही एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसको ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है और इसका हेडक्वार्टर चाइना के शंघाई में है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। United State to hand over 3 M H sixty Romeo multi role choppers to India in July. तो this agreement is over what crore. संयुक्त राज्य अमेरिका जुलाई में भारत को 3 M H sixty Romeo multi role helicopter सौंपेगा। अब आपको बताना है कि ये समझौता कितने करोड़ से ऊपर का था। तो ये समझौता ये मतलब पर्टिकुलर इसमें अमाउंट दे नहीं रखा था, लेकिन इतने से ऊपर का ये समझौता रहा था। तो वो आपको बताना है किस अमाउंट से ऊपर या कितने अमाउंट से अधिक का ये समझौता रहा था संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच। अब किसके लिए? 3 M H sixty Romeo multi role helicopter के लिए, जो भारत में सौंप दिए जाएंगे अमेरिका के द्वारा जुलाई में। तो ये जो एग्रीमेंट रहा था 16,000 करोड़ का, तो एग्जैक्ट अमाउंट आपको याद रखना है 16,000 करोड़ से ऊपर का ये समझौता रहा था। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Who has been elected as the president of the 76th United Nation General Assembly PGA? तो 76वें संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो 76th जो संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में अपॉइंट हुए हैं वो हुए हैं मालदीव्स के अब्दुल्ला शाहिद। अब्दुल्ला शाहिद का नेम आपको याद रखना है, मालदीव से बिलोंग करते हैं और मालदीव के, मालदीव में ये मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो मालदीव के अब्दुल्ला शाहिद को अपॉइंट करा गया है सेवेंटी सिक्स्थ संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Who has assumed charge as Director General Naval Operation? तो D G N O, Director General Naval Operation, तो नेवल ऑपरेशन के महानिदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो ये आपको बताना है किसको ये चार्ज दिया गया है डायरेक्टर जनरल का नेवल ऑपरेशंस में। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा वाइस एडमिरल राजेश पेंडारकर। तो वाइस एडमिरल राजेश पेंडारकर को अपॉइंट करा गया है नेवल ऑपरेशंस के लिए, नेवल ऑपरेशंस के महानिदेशक के रूप में। तो वाइस एडमिरल राजेश पेंडारकर का नेम आपको याद रखना है। आर के एस भदौरिया ये कौन है? तो ये एयर चीफ मार्शल हैं R K S Bhadauria. Air chief के ये air chief marshal R K S Bhadauria air chief के या एयरफोर्स के हेड हैं और मनोज मुकुंद नरवाना आर्मी चीफ हैं और कर्मवीर सिंह ये नेवी चीफ हैं। तो ये भी आपको याद रखते चलना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Who will be appointed as a chief executive officer of HSBC India? तो HSBC India के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा वो मैं आपको बताता हूं। उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही जहां तक रिच हो इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप हर जगह इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अब बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ कि किसको अपॉइंट करा गया है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या सीईओ के रूप में एचएसबीसी इंडिया का। तो एचएसबीसी इंडिया के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में जो अपॉइंट हुए हैं या जिनको अपॉइंट करा गया है उनका नेम है हितेंद्र दवे। तो हितेंद्र दवे का नेम आपको याद रखना है, Hitendra Dave CEO of HSBC India. और साथ ही विश्ववीर आहूजा का नेम आप देख रहे हैं ऑप्शन ए में, इनको अभी हाल ही में आरबीएल बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट करा गया है। और दिनेश कुमार खरा, इनको ये जो किसके सीईओ हैं तो ये एसबीआई के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। तो ये आपको याद रखते चलना है। संदीप बख्शी, तो Sandeep Bakshi MD and CEO हैं किस बैंक के, तो एचडीएफसी बैंक के। ये भी आपको याद रखते चलना है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Former power secretary has been elected for the post of the chairman of petroleum and natural gas regulatory board PNGRB। What is the name of chairman? तो ये जो चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं किसके, petroleum and natural gas regulatory board के, उनका नेम आपको बताना है। और फॉर्मर थे ये, फॉर्मर किस में थे, तो पावर सेक्रेटरी थे फॉर्मर, जिनको अब अपॉइंट कर दिया गया है चेयरमैन के रूप में अपॉइंट करा गया है petroleum and natural gas regulatory board के। तो पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अध्यक्ष पद के लिए पूर्व विद्युत सचिव का चयन किया गया है। अब आपको इनका नेम बताना है, तो किसको अपॉइंट करा गया है, तो इसका राइट ऑप्शन रहेगा संजीव नंदन सहाय, ऑप्शन सी। संजीव नंदन सहाय को अपॉइंट करा गया है पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में। ऐसे ही आपको ये याद रखते चलना है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Who will be set up the country's first international maritime services cluster at Gift City? तो गिफ्ट सिटी में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर कौन स्थापित करेगा? तो आपको इसका आंसर बताना है, इसका जो राइट आंसर क्या रहेगा। तो गिफ्ट सिटी में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर कौन स्थापित करेगा? इसका राइट ऑप्शन है option A Gujarat maritime board. तो गुजरात मैरीटाइम बोर्ड के द्वारा ये सेटअप करा जाएगा country's first international maritime services cluster at GIFT City. तो ये आपको याद रखते चलना है। तो गिफ्ट सिटी में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर गुजरात मैरीटाइम बोर्ड के द्वारा स्थापित करा जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट ऑप्शन है। आपको ऐसे ही ये याद रखते चलना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Which financial services company has entered into a strategic partnership with International Cricket Council ICC till 2023। तो ये आप हमारे इस जो ये 9 जून की CurrentAffairs की वीडियो है, इसके थंबनेल पर आपने ये क्वेश्चन देखा होगा। इसका आंसर क्या रहेगा वो मैं आपको इसमें बताऊंगा कि which financial services company has entered into a strategic partnership with International Cricket Council ICC till 2023। तो किस वित्तीय सेवा कंपनी ने 2023 तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के साथ रणनीतिक साझेदारी की है? तो इसका राइट ऑप्शन रहेगा भारत पे।
भारत पे के द्वारा ये साझेदारी पर हस्ताक्षर करे गए हैं। भारत पे ने ये वित्तीय सेवा कंपनी है, 2023 तक इनने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल के साथ एक रणनीतिक साझेदारी पर हस्ताक्षर करे हैं। तो भारत पे और आईसीसी का नेम आपको याद रखते चलना है, दोनों के बीच ये एग्रीमेंट रहा है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप रही है 2023 तक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Who has imposed a monetary penalty of rupees 4 crore on Bank of India and rupees 2 crore on Punjab National Bank for contravention of norms including one related to frauds cla-, classification and reporting. तो किसने धोखाधड़ी, वर्गीकरण और रिपोर्टिंग से संबंधित मानदंडों के उल्लंघन के लिए बैंक ऑफ इंडिया पर 4 करोड़ रुपए और पंजाब नेशनल बैंक पर 2 करोड़ रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है। अब इसमें आपको बताना है कि किस बैंक के द्वारा ये जुर्माना लगाया गया है। तो अभी हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक ने ये दो बैंकों पर जुर्माना लगाया है। तो कितना आपको ये एग्जैक्ट अमाउंट एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये आपको याद रखते चलना है। बैंक ऑफ इंडिया पर कितना जुर्माना लगाया है तो वो है 4 करोड़ और साथ ही पंजाब नेशनल बैंक पर 2 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। तो बैंक ऑफ इंडिया पर 4 करोड़ और साथ ही पंजाब नेशनल बैंक पर 2 करोड़ का जुर्माना लगाया है। तो किसके द्वारा ये पेनल्टी लगाई गई है तो वो है भारतीय reserve bank, reserve bank of India. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है तो वो है who replaced Mauritius as the second largest source of foreign direct investment into India during 2021 with inflows of USD 13.82 billion according to Department of Promotion of Industry and Internal Trade. तो उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग DPIIT के अनुसार 2020-21 के दौरान मॉरिशस को भारत में प्रत्यक्ष वि-, विन-, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के दूसरे सबसे बड़े स्रोत के रूप में 13.82 बिलियन अमेरिकी डॉलर की आमद के साथ प्रतिस्थापित किया है। तो आपको बताना है कि किसने मॉरिशस को रिप्लेस करा है सेकंड लार्जेस्ट सोर्स के रूप में इंडिया के एफडीआई के तौर पर। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में जो फर्स्ट पे देश चल रहा है या फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो सबसे ज़्यादा आता है वो कहाँ से आता है, तो वो है सिंगापुर। तो सिंगापुर का नेम आपको याद रखते चलना है। और जो सेकंड प्लेस पर है वो कौन है, तो सेकंड प्लेस पर जो कंट्री है वो अब आ गया है अमेरिका, यूएसए। और पिछले साल जो था वो था मॉरिशस था, अब मॉरिशस को रिप्लेस कर दिया है, सेकंड प्लेस पर आ गया है अमेरिका। अब इन्होंने कितने इन्वेस्टमेंट के साथ यहाँ पर पीछे छोड़ा है, तो 13.82 बिलियन। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में जो सेकंड नंबर पर या सेकंड प्लेस पर आया है और मॉरिशस को जो यहाँ पर पीछे छोड़ा है वो किसने छोड़ा है, तो वो है अमेरिका। तो यूएसए का नेम आपको यहाँ से याद रखते चलना है। इसका राइट ऑप्शन रहेगा ऑप्शन ए। तो जितने भी CurrentAffairs थी 9 जून की, सब मैंने आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस कर ली है। इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही लाइक करना ना भूलें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लाइक करना ना भूलें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। और जहां तक रिच हो, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप हर जगह इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अगर आपने बेल आइकन प्रेस नहीं करा है तो बेल आइकन प्रेस कर लें, इससे जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उसका नोटिफिकेशन आपको डे बाय डे मिलता रहेगा। जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको डे बाय डे यहाँ से मिलता रहेगा। तो इसी के साथ गुड बाय, मस्त।